हम इस रूम की रूफ को सुपर साइस्ट केमिकल रियक्शन से उडाने वाले हैं बॉटल्स को बंद करो, बकेट में डालो और भागो वहां से ये है स्ट्रीट साइन्स बियर कैन में बाहर के मुकाबले ज्यादा एट्मॉस्फेरिक प्रेशर होता है जिसे हम कैन ओपन करने पर देख सकते हैं अब मैं इस notion of pressurization को लेकर liquid nitrogen की help से इसे ज्यादा explosive बनाना चाहता हूँ इसमें जो pressure release होगा वो smashed beer can के मुकाबले बहुत ज्यादा होगा मैं ये experiment brewery में काम करने वालों को दिखाना चाहता हूँ liquid nitrogen minus 160 degree पर boil होता है जब ये liquid nitrogen room temperature से expose होता है तो ज्यादा quickly boil होना शुरू करता है जिसे massive amount of vapors बनने लगते हैं जब हम इसे plastic bottle में fill करते हैं तो ये chemical expansion bottle के अंदर huge amount of pressure build करता है और आप imagine भी नहीं कर सकते क्या होता है ओर राइट गाईस हमारे पास 5 buckets हैं और 5 bottle liquid nitrogen की हैं हम bottles बंद करेंगे ताकि pressure build हो सके फिर इने buckets में डालेंगे और उन पर colorful ping pong balls डाल देंगे तो आप सब प्लीज पीछे जाएए तांक यू डारिन तुमने क्या preparations की हैं मैं 1000 frames per second की high speed पर शूट करने वाला हूं मैंने अब हर जगा cameras fit कर दिये हैं आप सब तयार है बॉर्टल्स बंद करो बॉकेट में डालो और भागो वहां से बॉर्बाश बॉर्टल्स बीधे लुए बॉर्टल्स बड़ कर दिये हैं बॉर्ट बॉर्टल्स बॉर्टल्स बबॉर्टमुप बभीधश वेल, हुआ ये कि जब सारी लिक्विड नाइट्रोजन एवापरेट हो गई तो उससे बॉटल पर काफी प्रेशर बिल्ट अफ हो गया और जब वो रिलीज हुआ तो वो बहुत क्विकली हुआ और अपने साथ जो कुछ भी था सबको उड़ा दिया बियर कैन्स और प्लास्टिक बॉटल्स के एक्स्प्लोड होने के पीछे का साइन्स सेम है गैस के एक्स्पैंशन से प्रेशर बिल्ट अफ होता है और वो उस लेवल तक पहुच जाता है कि बॉटल हो या कैन वो बर्स्ट होने लगता है जिसे डारन इंप्लोजन समझ रहा है उसे सिलिंडर के अंदर एक्स्ट्रीम चेंज अफ एर प्रेशर होने से बैरल का श्रिंक होना भी कहा जा सकता है इस एक्सपेरिमेंट से एक बात तो क्लियर हो गई है चाहे वो बियर में काबन डायकसाइड हो या बॉटल में लिक्विड नाइट्रूजन गैस अंदर प्रेशर डेंजरस होता है कि कर दो दोगता है